Hi friend, welcome to my channel SK Sonu Tech World. Friend, इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको जो भी आप लोग कमेंट किए हैं उन सभी कमेंट का मैं जवाब एक एक करके इस वीडियो के माध्यम से देने वाला हूं। एक कमेंट बॉक्स का नंबर 35 है, क्योंकि इसके पहले मैं आपके सभी कमेंट का जवाब दे चुका हूं। फ्रेंड, आप लोग जो भी कमेंट करते हैं उसका मैं जवाब एक वीडियो के माध्यम से दे देता हूं ताकि आपको परेशानी नहीं हो, क्योंकि reply देने में आपको समझ में नहीं आएगा। अगर मैं वीडियो बनाता हूं तो आप सभी को समझ में आ जाता है, जैसा कि आप लोग कमेंट में बताते हैं। तो चलिए फ्रेंड, एक बार फिर से हम आपके उन सभी कमेंट का जवाब देने की कोशिश कर रहे हैं। आशा नहीं, मुझे पूरा विश्वास है कि आप सभी को फिर से एक बार यह वीडियो अच्छा लगेगा। तो कृपया वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें और अपने दोस्तों के पास इस वीडियो को शेयर कर दें ताकि उसका भी हेल्प हो सके। तो चलिए फ्रेंड, कमेंट को देख लेते हैं। कमेंट है सुमित सिंह का, सर क्या एडमिट कार्ड ऑनलाइन जारी होगा, प्लीज सर बताइए ना। फ्रेंड, जैसा कि मैं एक वीडियो बनाया था जिसमें ये बात बताई थी कि आप सभी का एडमिट कार्ड आज से 6 सितंबर है, आज नहीं मिलने वाला है। आज यूनिवर्सिटी से कॉलेज में आएगा, उसके बाद सिग्नेचर मोहर होगा, उसके बाद आप सभी को मिलेगा। तो 6 तारीख को मिलना संभव नहीं है। हो सकता है 7 को भी कोई प्रॉब्लम हो जाए, लेकिन 8 से आप लोगों को मिलना शुरू हो जाएगा। तो कृपया ये ऑफलाइन ही मिलेगा, ऑनलाइन नहीं मिलेगा। आप लोग अपने कॉलेज में ही जाकर एडमिट कार्ड को लेंगे। चलिए उसके बाद अगला कमेंट है अंकित पांडे का। अंकित पांडे का कमेंट है, 19-22 का एग्जाम कब होगा? जैसा कि आप सभी का 19-22 का फॉर्म भरा जा चुका है, स्नातक पार्ट 1 सेशन 19-22 का। तो एक कमेंट आया है अंकित पांडे का, जिन्होंने ये बातें पूछी है। फ्रेंड, आप सभी को बता दूं कि 19-22 का एग्जाम भी बहुत जल्द होने वाला है। आप लोग तैयारी में लग जाइए, क्योंकि आप सभी को मालूम है कि अभी पार्ट थर्ड का 11 सितंबर से एग्जाम होने वाला है। जैसे ही पार्ट थर्ड का एग्जाम समाप्त होगा, उसके बाद आने वाला एग्जाम जो कि है 19-22 का एग्जाम हो सकता है। तो कृपया आप लोग तैयारी में लग जाएं। जैसे ही ये खत्म होगा, हो सकता है कि आपका भी एग्जाम शुरू हो जाए। चलिए अगला कमेंट हम लोग देख लेते हैं। अगला कमेंट है 19-22, ये तो मैं बता दिया। चलिए आगे बढ़ते हैं। आशीष कुमार कमेंट किए हैं, मैथ ऑनर्स का क्वेश्चन लेना है, उसमें पेपर 5 6 7 8 सब पेपर का है, है ना, 12 से 16 तक का क्वेश्चन। जी आपको क्वेश्चन बैंक मिल जाएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक है, वहां से आप लोग उसको डाउनलोड कर सकते हैं। आपको जो भी क्वेश्चन बैंक चाहिए वहां से आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं, जिसमें आपको केवल क्वेश्चन मिलने वाला है, आंसर आपको नहीं मिलेगा, आंसर आपको खुद से देखना होगा। आपको क्वेश्चन से आपका क्वेश्चन का लेवल मालूम चल जाता है कि किस टाइप का क्वेश्चन पूछा जाएगा।
चलिए आगे देखते हैं आगे और क्या कमेंट है। आगे कमेंट है लर्न इंग्लिश विथ बेसिक, इनका कमेंट है सर अठारह इक्कीस पार्ट वन का प्रमोटेड का एग्जाम कब होगा सर। तो फ्रेंड आप सभी को बता दूं कि जो भी लोग पार्ट वन में प्रमोटेड हैं वो उन्नीस बाईस के साथ फॉर्म भरे हैं तो उनका एग्जाम उन्नीस बाईस के साथ ही होगा। तो आप लोग उन्नीस बाईस के लिए तैयारी कर लें अपना, क्योंकि उसका एग्जाम बहुत जल्द होने वाला है। चलिए आगे देख लेते हैं। अगला कमेंट है मस्ती, ये कमेंट किए हैं सर अठारह इक्कीस का मार्कशीट कब से मिलेगा पार्ट टू का। तो फ्रेंड आप सभी को बता दूं कि अभी इसके बारे में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं आई है। जैसे ही इसके बारे में कोई इन्फॉर्मेशन आती है मैं आपको बताने की ज़रूर कोशिश करूंगा। चलिए अगला कमेंट देख लेते हैं। अगला कमेंट है कमलेश कुमार का, सर पार्ट थ्री सेशन सत्रह बीस का एडमिट कार्ड कब मिलेगा, कॉलेज से ग्यारह पे से पेपर है। इसका reply मैं दे दिया हूं, आप लोग देख सकते हैं। चलिए आगे देखते हैं। अगला कमेंट है फोर के स्टेटस लवर का, एक कमेंट किए हैं डाउनलोड कैसे करूं मार्कशीट ये बताओ, अठारह इक्कीस पार्ट टू बी ए का। तो फ्रेंड आप सभी को बता दूं कि मार्कशीट ऑनलाइन डाउनलोड नहीं होता है, ये आपको कॉलेज से मिलेगा। अभी इसके बारे में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं आई है कि कब से आप सभी का मार्कशीट मिलने वाला है, तो आप लोग वेट कर लीजिए। चलिए अगला कमेंट देखते हैं। अगला कमेंट है वीपी यादव का, एक कमेंट किए हैं कि मेरा अभी भी सॉरी दिखा रहा है। जैसा कि आप लोग समझ सकते हैं कि बहुत लोगों का रिजल्ट जैसे भी अपना रोल नंबर और ईमेल आईडी या डेट ऑफ बर्थ डालते हैं और क्लिक करते हैं तो सॉरी दिखा दे रहा है। कुछ लोगों का तो सॉरी दिखा रहा था तो उन लोगों का क्लियर हो गया, रिजल्ट दिखा दिया। कुछ लोगों का अभी भी ये प्रॉब्लम हो रहा है तो उन लोगों को भी अब मार्कशीट का वेट करना होगा, क्योंकि लगातार आप इतना बार चेक कर दिए हैं उसके बाद भी अगर आपका रिजल्ट नहीं दिखा रहा है तो हो सकता है कि कोई आपका इंटरनल प्रॉब्लम हो रिजल्ट में, इसलिए ऐसा लिख रहा है। तो आपको अभी वेट करना होगा मार्कशीट के लिए। चलिए अगला कमेंट देख लेते हैं। अगला कमेंट है अंकिता राजपूत का, इन्होंने कमेंट की है सेकेंड ईयर में जो प्रमोटेड हुए हैं उसका एग्जाम कब होगा, थर्ड फाइनल एग्जाम के पहले या बाद में। तो देखिए अभी जो उन्नीस बाईस का एग्जाम है उन्हीं के साथ साथ जो भी प्रमोटेड है उन्हीं के साथ उन्नीस बाईस की जो प्रमोटेड वाला एग्जाम है उन्नीस बाईस वाले पार्ट टू के साथ में होगा, जबकि अभी तो पार्ट वन का भी एग्जाम नहीं हुआ है। अभी आपको बहुत समय लग सकता है पार्ट टू के एग्जाम में। चलिए आगे कमेंट देखते हैं। उसके बाद अगला कमेंट है कि क्या जो लोग पार्ट वन में प्रमोटेड है क्या पार्ट थ्री का फॉर्म भर सकते हैं या एडमिशन उसमें करा सकते हैं।
तो आप सभी को बता दूं कि जो लोग भी पार्ट वन में प्रमोटेड हैं वो पार्ट थर्ड में एडमिशन करा सकते हैं, लेकिन पार्ट थर्ड का एग्जाम नहीं दे सकते हैं, क्योंकि जब तक आप लोग पार्ट वन क्लियर नहीं करेंगे तब तक आप पार्ट थर्ड के एग्जाम में नहीं बैठ सकते हैं। इसलिए पहले आपको पार्ट वन क्लियर करना पड़ेगा। ऐसे आपका पार्ट थ्री में एडमिशन हो जाएगा, लेकिन जब तक पार्ट वन क्लियर नहीं होता है तब तक आपका पार्ट थ्री का एग्जाम नहीं होने वाला है। उसके बाद कमेंट है कि क्या पार्ट टू में प्रमोटेड है तो पार्ट थ्री का एग्जाम हो जाएगा? जी आपका हो जाएगा। जो लोग पार्ट टू में प्रमोटेड है उनका पार्ट थ्री का एग्जाम हो जाएगा, लेकिन उनका जो रिजल्ट है पेंडिंग शो करेगा। जब तक आप लोग पार्ट टू को क्लियर नहीं करते हैं तब तक आपका पार्ट थ्री का रिजल्ट पेंडिंग ही दिखाता है। जैसे ही आप पार्ट टू क्लियर करेंगे आपका रिजल्ट शो करने लगेगा। चलिए अब बात कर लेते हैं स्नातक पार्ट थर्ड सेशन बीस तेईस के बारे में, क्योंकि ये छात्र बहुत परेशान है कि इसके बारे में कोई इन्फॉर्मेशन क्यों नहीं आ रहा है। तो फ्रेंड आप सभी को बता दूं कि अभी तो उन्नीस बाईस का एग्जाम हुआ ही नहीं, बीस तेईस वाले को कौन पूछता है। पहले उन्नीस बाईस वाले का एग्जाम हो जाने दीजिए, उसके बाद ही आप सभी का एग्जाम संभव हो पाएगा, अन्यथा आप लोग अभी वेट करें। चलिए उसके बाद हम लोग देख लेते हैं जो कि नया वाला एडमिशन अभी हो रहा है इक्कीस चौबीस के बारे में। इक्कीस चौबीस वाले बहुत से छात्र ये कमेंट कर रहे हैं कि बताइए कि सेकंड मेरिट लिस्ट जारी होगा कि नहीं। तो फ्रेंड उन लोगों को मैं बता दूं कि सेकंड मेरिट लिस्ट तभी जारी होता है जब फर्स्ट मेरिट लिस्ट पर एडमिशन हो जाने के बाद सीट खाली रहता है, तभी सेकंड मेरिट लिस्ट आता है, अन्यथा नहीं आता है। तो अभी आपको बता दूं कि आठ सितंबर तक सेकंड मेरिट लिस्ट पर एडमिशन होना है, उसके बाद ही उस पर कैलकुलेशन किया जाएगा कि कितना सीट बचा हुआ है, उसके बाद ही आप सभी का एडमिशन यानी कि मेरिट लिस्ट जारी होगा, सेकंड मेरिट लिस्ट। तो फ्रेंड आप सभी को ये बातें समझ में आ गई होगी। बहुत लोग ये भी कमेंट किए हैं कि सर मेरा मार्कशीट खो गया है तो मैं रिजल्ट कैसे देखूंगा स्नातक पार्ट टू सेशन अठारह इक्कीस का। तो फ्रेंड मैं उन लोगों को बता दूं कि आप सभी थोड़ा दिमाग नहीं लगाते हैं। अगर आपका पार्ट वन का जो है एडमिट कार्ड, उसी में तो आपका रोल नंबर है, तो रोल नंबर तो एक ही रहता है, चाहे आप पार्ट वन में जाइए, पार्ट टू में जाइए, पार्ट थ्री में जाइए, किसी में रहेंगे तो आपका रोल नंबर वही रहेगा। आप लोग रोल नंबर से अपने को चेक कर सकते हैं, अपने रिजल्ट को चेक कर सकते हैं। तो फ्रेंड मैं एक एक करके उन सभी कमेंट का जवाब दे दिया हूं जो जवाब देने लायक था। मुझे उम्मीद है कि यह वीडियो आप सभी को पसंद आई होगी। तो कृपया वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। फ्रेंड फिर मिलेंगे एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।